प्थान कोट पहली से बार्मी तक का दाखिला शुरू जमुकश्मीर स्टुडेंट्स के लिए स्पेशल पैकेज का सुनहरी मोका 9216504779 के अलम इंटरनाशनल स्कूल पथान कोट जो रोड है इनकी गाड़ियों का जो है वो कफी रुक्सान होता है लेकिन आज तक जो है उसकी कोई बर्पाई नहीं केगी लगातार यह ड्राइवर आज जो है यह बस्टेंट पर प्रोगेस्ट कर रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं यह सवाल खड़ा होता है कि आखिर आखिर कफेल जी यह बताएं कि आज आप सारे लोग यहां बस्टेंट पर क्यों अप्रोटेस्ट कर रहे हैं अखिर क्या हो गया अज आज आपको प्रोटेस्ट करना प्राइब है राइसे नहीं हैं यह 10 साल से हम इंतजामियां जो यहां पर है हम उनको कैज चुके हैं कई बार कैज चुके हैं एक वर हमने बनाके हमने अंधर पेश भी किये हमने डीज सब को आगे भी पेश किये हमने गवर्णुर साथ तक भी हमने अप्रोच की और कोई अवाज पब्लिक की आवाज को सुनने के लिए तियार नहीं है देखो ये करोनो में हमारी ने इन लोगों को पहले से ही तंग करके रखा हुआ है बीजी से मेंडर जो रोड है उस रोड के ओपर जो हमारी गाड़ें जलती है रास्ते में उनके जो है स्पेर पार जो है खुल जाते है 23 किलो मिटर रोड है ज्यादा बड़ी बात तो है नहीं है और ब्यारो वालों के पास आर रेडी फंडिंग होती है उनको किसी से कोई मांगना नहीं पड़ता है लेकर ब्यारो भी यह हमारे यहां पार नोकल टबार्डमिन को देखे ब्यारो वाले भी जो हैं वो भी फेल हो चुके है उन्हों ने देखा कि यह जो है लुटमारी उन्होंने मिचाई हुई है साथ में हम भी लुटमारी मिचाएं और आप यह इता जाना ऐना प्रेशन पेटर जानती है और उस रोड की अभी जो है स्टार्टिंग से जो टेक अप पाइंट है वहां से उसके उपर बज़रानी पड़ा है वहीं की वहीं पड़ी हुई है कफिल जी मेरे को यह बताए कि अगर यहां से जम्मू जाना हो तो यहां से बीजी तक का सफर जो ह है वो कफी लोगों की हालत खराब हो जाती है तो कितना मुश्किल है जो हमारे ड्रावर जिदें भी बीजी रूट के चलते हैं वो हमने कई बार उन्होंने वहां पर कुछ हर सब प्रोटेस्ट भी किया उन्होंने कई बार कहा कि हमारी यहां से 20-25 मिंट लगते हैं बीजी पॉंटी है जो पसेंजर यहां से बैठके बीजी तक जाता है उस पसेंजर ने भी यह वाज इठाई कि हमारे यहां से 20-25 मिंट लगते हैं तो दो गिनटे यहां से हम बीजी पॉंटे हैं और आप देखें गोर्मिंट को पास खाली यही काम है कि तेल बढ़ाना है गरीब बी-धियार रोजो है यह फेल हो चुकी है यह भी फेल हो चुकी है आप मेंटर टु बीजी किसी केसे कॉंट्रैक्ट आप ऐसी किसी बंदे को ठेकेडार को दें ताकिussa करें और हमारी यह ड्रैवर जो है से fraction वे से सकता सफर्ग करें हमारी से 不ganý तृष्वारियों जो हमारे रोड उपे आने के लिए त्यार हैं यह बिलकुल हमारा 2000-3000 ड्रैवर हमारा स्टोन के अंदर आपड़ों करता है और डेली आपड़ों करता है और हमारे यह पूरा 2000 ड्रैवर जो हम चका जाम करेंगे हम सीधा रोड पे बैठेंगे और फिर कल अड्मस्टेशन हमारे अपर पलीज आपके आगे हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारी रोड को किनिशन ठीक की जाए हम इतना चाहते हैं बहुत बहुत शुक्री हमारे साथ बात करेंगे लिए यह थे टाड़ा सोमो यूनिन के प्रेज़ेंट कफिल खान जिन्हों ने साफ़तोर पर कहा कि आज हमारा जो प् करेंगे सारी सभी जो है यह ड्राइवर तबका है जो कि आज यहां पर मैंटर टू बीजी रोड के लिए यह जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं क्योंकि इनका साफ तोर पर कहना है कि इतनी बुरी हालत है अगर यहां से जम्मू जाना हो तो हमें डाई से तीन गंटे सिर्फ यह कहीं सवाल उन नेताओं पर भी उड़ता है जो यहां के रिपर्जेंटेटिव रहे हैं क्योंकि उन्होंने भी अपने दोर में कोई आवास नहीं उठाई है और आज जो इस चीज़ की मुश्किल का जो सामना है वो इन लोगों को करना पड़ रहा है आम लोगों को करना पड़ रहा है कहीं नहीं यह एक जो है बहुत बड़ा सवाल है और इन्होंने लेफ्टेंट गुर्ण साब सभी जो अपनी मांग रखी है और अब देखना यह है कि कब तक जो है इनकी मांग पूरी होती है विडियो जलिश्थार के साथ मेरा ही कपूर मेंडर आंसरोम, Art Gallery, Hockey Club and Sports Club. आए आए सेंजय गज्टानी कृम इनाशनला कृम इनाशनल फिस फिसे क्लम इनाशनला को सरना ये कृम इनाशनला कृम भी क्लम इनाशनला को और व्ल पांजाब फूल इनाशनला कृавно। separately for boys and girls. The school also offers you mass faculty where delicious and nutritious food is served. एक मा होने के नाते, अगर मुझे अपना बच्चा एक बोर्डिंग स्कूल में भेजना होगा, तो सबसी पहली बार जो मैं जानना चाहूंगी उस बोर्डिंग स्कूल के बारे में, वो यह होगा नो फेक प्रॉमिस. नो फेक प्रॉमिस को हिंदी में अगर मैं आपको बताऊं, जूठे वादे नहीं चलेगी. तो एक मा होने के नाते, जो मुझे तीन चीज़े चाहिए, वो है discipline, studies and sports. कि एक बार अपने बच्चों को एक बहतर भविश्य के लिए KLM International की तरफ भेजिए, खुद आके देखिए, कि boarding की studies आपके बच्चों के लिए क्यों important है, क्यों एक रूटीन में पढ़ाई जरूरी है, तो इंशाल्ला आपके बच्चे का भविश्य बहुत ही ज़्यादा सुरक्षित रहेगा, और इसके लिए आपको एक बार स्कूल में विजिट करना बनता ही है.